स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। मास्टर सुभाष का आप सभी को नमस्कार। एक और बहुत बड़ी खुशखबरी आप लोगों के लिए आ चुकी है। Rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा वनपाल सीधी भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। वेबसाइट के ऊपर जाके आप देख सकते हो आपका रिजल्ट। ये जो पीडीएफ है इसका, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल के ऊपर मिलेगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ होगा टेलीग्राम का, उसको ज्वाइन कर लेना आप, वहाँ आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। आज की दिनांक है बाईस बारह दो हज़ार बाईस। तो देखते हैं बोर्ड ने पीडीएफ के अंदर क्या-क्या सूचनाएं दी हैं। तो वन विभाग Rajasthan के लिए Rajasthan वन अधीनस्थ सेवा 2015, Rajasthan अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ मंत्रालय एवं चतुर्थ श्रेणी सेवा नियम 2014 के अंतर्गत वनपाल सीधी भर्ती 2020 गैर अनुसूचित क्षेत्र नॉन टीएसपी 100 पोस्टें, अनुसूचित क्षेत्र टीएसपी क्षेत्र के लिए 48 सीटें यानी कि 148 पदों पर भर्ती हेतु संबंधित विभाग से अर्थना प्राप्त होने पर Rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार बीस दिनांक ग्यारह ग्यारह बीस एवं संशोधित विज्ञप्ति दिनांक ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस व इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस कर, यानी कल भी आपकी जो मैंने जो पोस्टें बढ़ाई थी उसका भी वीडियो बनाया था, वो भी आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो। उसके अंदर जो पोस्टें बढ़ाई हैं उसके बारे में पूरी डिटेल से वीडियो बनाया था। तो देखो तीन बार इसका नोटिस जारी हुआ, एक तो ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस को पहली बार, दूसरी बार संशोधित विज्ञप्ति होने के बाद में ग्यारह तीन दो हज़ार बाईस को वापस हुआ और कल वापस संशोधित विज्ञप्ति आई थी जिसमें पोस्टें बढ़ा दी गई थी और आज रिजल्ट आ गया है। जारी कर ऑनलाइन आवेदन प्राप्त किए गए थे। उक्त भर्ती परीक्षा का आयोजन दिनांक छः ग्यारह दो हज़ार बाईस को दो चरणों में किया गया था, यानी छः नवंबर को दो चरणों के अंदर आपकी एग्जाम हुई थी। अब नेक्स्ट आगे बताया गया, इसी क्रम में उक्त पदों हेतु नीचे अंकित अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा ट्रेड प्रशिक्षण हेतु सूचीबद्ध किया गया है। ये सूचियां पूर्णतः अस्थायी एवं अंतिम, अंतिम हैं। इन्हें तैयार करते समय श्रेणीवार विज्ञप्ति पदों की वरीयता अनुसार लगभग पाँच गुना पाँच गुना अभ्यर्थियों की संख्या सम्मिलित की गई है, जिनका शारीरिक दक्षता प्रशिक्षण ट्रेड प्रशिक्षण नहीं किया गया है। इन अभ्यर्थियों को शारीरिक दक्षता परीक्षा ट्रेड प्रशिक्षण हेतु पृथक से सूचित किया जाएगा, यानी कि अलग से आपका नोटिस आएगा जिसमें आपको फिजिकल के बारे में संपूर्ण बातें बताई जाएंगी। शारीरिक दक्षता ट्रेड प्रशिक्षण हेतु सूचीबद्ध किए गए अभ्यर्थियों के roll number, cut off marks, विषय अनुसार भागवार प्रश्नों का विवरण एवं प्राप्तांकों की गणना को सूत्र क्रम से निम्नानुसार दिया गया है।
तो यहाँ आपके जो रोल नंबर है वो प्रदर्शित किए गए हैं। जब आपको रोल नंबर कैसे चेक करने हैं कि आप जैसे पीडीएफ का ये जो सेक्शन होता है या सर्च वाला, इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ आपको ये रोल नंबर पूछेगा। तो रोल नंबर में आप जैसे आप फिल करोगे तो रोल नंबर आपके आना स्टार्ट हो जाएंगे इस प्रकार से। इक्कीस छियासठ मैंने भरा तो इस प्रकार से ये इस कलर का हो जाएगा आपके, तो यानी समझना आपका सिलेक्शन हो चुका है, लिस्ट के अंदर आपका नाम है। अगर ऐसा नहीं होता है तो आप थोड़ा वापस से चेक करना, अगर फिर भी नहीं आता तो समझना कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, आपको और तैयारी करनी है अगली वैकेंसी की। निराश नहीं होना है बिल्कुल भी। अब देखते हैं कट ऑफ कितनी गई है किस कैटेगरी की। तो कट ऑफ की बात करते हैं तो सबसे पहले यहाँ दे रखा है जनरल। जनरल में आपकी जनरल जो मेल है, मेल की seventy seven point seven seven गई है कट ऑफ। फीमेल की जो कट ऑफ है वो है sixty nine point six nine seven. विधवा की है आपकी फिफ्टी पॉइंट सिक्सटीन और डिवोर्स की कोई कट ऑफ नहीं है। फिर है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की जो कट ऑफ है सेवेंटी टू, फीमेल की है सिक्सटी फोर और विधवा की है बयालीस पॉइंट जीरो आठ कट ऑफ। फिर देखते हैं नेक्स्ट आपकी एससी कैटेगरी। तो एससी कैटेगरी में जनरल की जो कट ऑफ है, जनरल का मतलब यहाँ मेल से है, मेल की कट ऑफ है वो है sixty four point nine eight और फीमेल की जो कट ऑफ है वो है five five point five five, पचपन पॉइंट पचपन। विधवा की कट ऑफ अट्ठाईस point nine five S C category की। फिर नेक्स्ट जो आपकी कैटेगरी है वो है एसटी। तो एसटी की कट ऑफ देखते हैं जनरल मेल की। मेल की कट ऑफ है आपकी चौंसठ पॉइंट अट्ठानवे, फीमेल की जो कट ऑफ गई है सत्तावन पॉइंट इक्यानवे और विधवा की जो कट ऑफ है उनतीस पॉइंट छियानवे। फिर ओबीसी कैटेगरी में मेल की जो कट ऑफ है वो है seventy seven point one zero, female की कट ऑफ गई है sixty seven point six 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 seven, विधवा की कट ऑफ है thirty nine point thirty nine और एमबीसी जो कैटेगरी है उसमें मेल की गई है seventy one point seven one और फीमेल की जो कट ऑफ है fifty nine point ninety three cut off. तो ये थी आपकी cut off general, OBC, SC, ST और ईडब्ल्यूएस, एमबीसी कैटेगरी की। तो लगभग आप देख सकते हो आपकी जो जनरल की कट ऑफ है मेल की, जो जनरल की कट ऑफ है मेल की और ओबीसी की जो कट ऑफ है मेल की वो लगभग लगभग सेम है सेवेंटी सेवन और यहाँ देखो सेवेंटी सेवन पॉइंट टेन, सिर्फ सिक्सटी सेवन पॉइंट आगे है आपकी जनरल की कट ऑफ ओबीसी से लगभग सेम और फीमेल की कट ऑफ सिक्सटी नाइन है और यहाँ है सिक्सटी सेवन, सिर्फ दो मार्क्स का अंतर है। अब देखते हैं नीचे आपकी ये सहरिया की कट ऑफ है जनरल मेल की twenty nine point ninety six है और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन दिया गया था इसमें आपके तीन कैटेगरी बनाई गई है। पहला है एसिड विक्टिम के लिए चालीस पॉइंट चालीस कट ऑफ़ गई है, एक्स सर्विसमैन के लिए गई है fifty two point fifty two cut off और स्पोर्ट्स मैन के लिए गए sixty three point two nine cut off है। और ये नीचे है टीएसपी, टीएसपी क्षेत्र यानी अनुसूचित क्षेत्र के रोल नंबर दे रखे हैं नीचे। आपका रोल नंबर अगर अनुसूचित क्षेत्र से आप बिलोंग करते हैं तो आपका रोल नंबर यहाँ मिलेगा। और इनकी जो कट ऑफ है वो कट ऑफ इसकी भी चर्चा कर लेते हैं। तो यहाँ कट ऑफ देखते हैं सबसे पहले जनरल कैटेगरी की। तो जनरल की जो मेल की कट ऑफ है, जनरल मेल की जो कट ऑफ है आपकी वो है sixty three point six three, female की जो कट ऑफ है fifty two point fifty two और विधवा की जो कट ऑफ है twenty four point nine one cut off गई है जनरल कैटेगरी के अंदर। और फिर आपकी दो कैटेगरी और हैं, एससी और एसटी। तो एससी जनरल मेल की कट ऑफ है sixty two point two eight और एसटी में जनरल मेल की कट ऑफ है इक्यावन पॉइंट पिचासी, फीमेल की कट ऑफ है चौवालीस पॉइंट सेवेंटी एट और विधवा की कट ऑफ है टेन पॉइंट टेन। तो ये थी कट ऑफ। और फिर हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन यहाँ पर भी है, तो यहाँ तो एसिड विक्टिम की जो कट ऑफ गई है वो ट्वेंटी फोर पॉइंट सत्तावन और एक्स सर्विसमैन ये तो बहुत ही चौंकाने वाला आंकड़ा है, दो नंबर कट ऑफ गई है, दो नंबर, यकीन नहीं होता आपको। तो ये आप ये देख सकते हैं कि दो नंबर कट ऑफ है एक्स सर्विसमैन की आपकी टीएसपी क्षेत्र से। और नीचे कुछ जो क्वेश्चन डिलीट कर दिए थे उनको बताया गया इस प्रकार से कि देखो जो पहला पेपर था उसके अंदर सौ क्वेश्चन थे, तो जो सीरीज थी देखो एक सीरीज ऐसी थी, दूसरी सीरीज का कोड ये था, तीसरी सीरीज का कोड ये था, चौथी सीरीज का कोड ये था, पांचवी सीरीज का कोड ये था, छठी सीरीज का कोड ये था, सातवीं सीरीज का कोड ये था, आठवीं सीरीज का कोड ऐसा था। तो आप अपने पेपर पे इस प्रकार का कोड देखोगे, एक से सौ तक जो डिलीट पर्सन हुआ, अगर इस कोड के आपके पास पेपर था तो उसका जो सोलह क्वेश्चन है वो डिलीट हुआ है। और अगर आपकी इस प्रकार की सीरीज का कोड है, आपके अपने पेपर के ऊपर देखोगे इस प्रकार से जो आपका पेपर है तो ऊपर की तरफ आपको इस प्रकार से निशान मिलेगा बना हुआ, ये आप देखोगे तो समझ जाओगे कि आपकी इनमें से कौन सी सीरीज है। तो उस सीरीज़ का वो प्रश्न देख लेना कौन सा है। तो अगर ये सीरीज़ है तो सौ नंबर का प्रश्न है, अगर ये के जैसी सीरीज़ है तो आपके पास नब्बे नंबर का प्रश्न मिलेगा आपको, तो वो देख लेना आपका ही वो डिलीट हुआ क्वेश्चन। और इसी प्रकार से जो द्वितीय पारी थी उसमें भी ये जो कोड बने हुए हैं आपके ये पेपर के ऊपर मिलेंगे आपको सारे के सारे कोड। और इन कोडों के अंदर देखना कि ऐसा कोड आपका ये उड़ती हुई चिड़िया अगर आपके पेपर के ऊपर कोड बना हुआ है तो एक से सौ नंबर के अंदर आपका जो क्वेश्चन डिलीट हुआ वो एट्टी फोर नंबर का क्वेश्चन डिलीट हुआ है। अगर इस प्रकार का माइक बना हुआ है तो इकतीस नंबर का क्वेश्चन आपका डिलीट हुआ है। अगर इस प्रकार कार बनी हुई है आपके पेपर के ऊपर तो एक से सौ नंबर के अंदर जो फोर नंबर का क्वेश्चन है वो आपका डिलीट हुआ है। अगर चैनल के ऊपर अगर पहली बार हैं तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और नीचे ये फॉर्मूला दे रखा आपका नॉर्मलाइज करने का कि किस प्रकार के किस प्रकार से आपको नॉर्मलाइज करके ये स्कोर निकाला है इन्होंने। तो जो भी ये नोटिस है वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल अगर आप ज्वाइन करोगे तो उसके ऊपर भी मिल जाएगा। जिनका भी सिलेक्शन हो चुका है उन सभी बहन भाइयों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और अब अपनी फ़िज़िकल की तैयारी में आप जुट जाइए, बहुत ज़्यादा वक्त आपको मिलेगा नहीं फिजिकल के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Take care, bye.